So hello and welcome everyone, स्वागत है आपका Result Guru 2.0 पर। This is Niharika and guys, अगर आप लोग भी ऐसी कश्मकश में हैं, सोच में हैं कि आखिरी दिन है अब और जीडी की तैयारी कैसे करें, है ना। SSC GD का एग्ज़ाम है और आखिरी दिन चल रहे हैं, कुछ ही दिन बाद पेपर है और कैसे करें तैयारी अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, तो ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने English को ऑप्ट किया हुआ है SSC GD में। जी हाँ, जिन्होंने SSC GD में English को सिलेक्ट किया है वो तो जान ले कुछ टिप्स हैं जो आप लोगों को आखिरी दिनों में आप लोगों का जो पेपर है वो क्वालिफाई करने में हेल्पफुल हो सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, तो गाइस सबसे पहले आप लोग एक काम जरूर करिएगा, पहले ये देख लीजिए सिलेबस क्या है, ठीक है ना। सिलेबस एक बार चेक किया, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही हर एक टॉपिक पढ़ना शुरू कर दो, मैं कह रही हूँ जस्ट सिलेबस देख लो, ठीक है। पहले तुम लोग ये पता कर लो पैटर्न क्या है, पैटर्न में कितने नंबर की English आ रही है। बच्चे अगर आप लोग देखते हो ना तो आप लोगों को आएंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस आएंगे। कितने क्वेश्चंस आएंगे English के? ट्वेंटी क्वेश्चंस आएंगे। और आपको अगर नंबर की मैं बात करूँ तो फोर्टी मार्क्स की English आएगी। तो भाई देखिए अपने आप में ये स्कोर जो है ना, ये नंबर है, ये काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, ठीक है ना। अपने आप में ही इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा हो जाती है अगर आप लोगों ने English को चूज़ किया है। जिन्होंने Hindi को चूज़ किया है चलिए वो Hindi कर लेंगे, बट जिन्होंने भाई English चूज़ की है तो 40 मार्क्स कैसे पक्के करें ये मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने सिलेबस के बारे में जानना है, कौन कौन से टॉपिक हैं। तो आप लोगों को मैं एक और बात बताती हूँ, टॉपिक्स के बारे में जानिएगा। और गाइज आप लोग जो है बेसिक्स पढ़ना, जी एक बार अपने बेसिक्स स्ट्रॉन्ग कर लो। ज़्यादातर जो पेपर आता है आपका बेसिक्स के ऊपर आता है, जितनी आपको बेसिक English आती है, ठीक है ना। ज़्यादा टफ तो नहीं होगी इसमें English, बट हाँ एकदम बेसिक नॉर्मल, जैसे कि टेंथ स्टैंडर्ड की हो गई, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की English हो गई, उतने ही ग्रामर आएगी, इससे ऊपर कोई ग्रामर आपके पास नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। तो क्या करना है, एक तो अपने सिलेबस देखना है, टॉपिक्स देखने हैं और साथ साथ में ग्रामर पर जोर देना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ग्रामर में क्या क्या चीज़ें होती हैं, एडवर्ब है, कंजंक्शंस है, noun, pronoun, parts of speech, सब कुछ होता है। बट साथ साथ में आपको ग्रामर में कौन से ऐसे टॉपिक है जिस टॉपिक्स के साथ सारे ही टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे। तो एक टॉपिक के बारे में बताऊंगी आप लोगों को, एक दो टॉपिक है जिसके साथ सारे टॉपिक्स आपके कवर हो सकते हैं, वो होगा एरर डिटेक्शन। तो सबसे पहले बताऊं, अगर तुम लोगों ने ये इसकी प्रैक्टिस अच्छी तरह से कर ली ना एरर डिटेक्शन की, साथ साथ में तुम लोग जो है सेंटेंस इंप्रूवमेंट, ठीक है ना, इसको भी करना सीख जाओगे। सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी तुम्हारा जो एरर डिटेक्शन होता है ना वो हेल्पफुल होगा। तो किसमें होगा? सेंटेंस इंप्रूवमेंट में। उसके बाद अगर मैं बात करूं एरर डिटेक्शन किया, टेंस की नॉलेज आ जाती है आप लोगों को, एडवर्ब्स, वर्ब्स, हर एक चीज, कंजंक्शन और प्रेपोजिशन की अगर नॉलेज लेनी है तो एरर डिटेक्शन कर लो, ठीक है। ज्यादातर सेंटेंस इंप्रूवमेंट एरर डिटेक्शन में ही आपको जो प्रेपोजिशन है वो पूछा जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि एक बार जरूर आप लोग एरर डिटेक्शन की प्रैक्टिस कर लो, उससे ही आप लोगों को सेंटेंस इंप्रूवमेंट भी आ जाएगी। आगे बात आती है फिलअप्स की। फिलअप्स कई बार आते हैं वो वर्ब पर पूछते हैं, सूटेबल वर्ब पर। अच्छा, दूसरा क्या पूछ सकते हैं आपके ऊपर, टेंसेस पर उन्होंने फिलअप्स दे देने आपको। फिलअप्स जो हैं वो आपको टेंसेस के रूप में आ सकते हैं। और अगर मैं बात करूं आप लोगों का एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक है भैया, क्या है वो, वोकैब का। तो इसको तो बिल्कुल भी नज़रअंदाज मत करना। अगर वोकैब की बात करूं, इसमें आप लोगों को कौन कौन से रूप में आपको वोकैब पूछी जा सकती है, आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के रूप में, फिर आप लोगों को एंटोनियम सिनोनियम के रूप में आपको वोकैब पूछ सकते हैं, फिर आप लोगों को वो ईडियम्स के रूप में वोकैब पूछ सकते हैं। तो वोकैबुलरी का भाई बहुत ही ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट पार्ट है। अच्छा, मैं बता रही हूँ सेंटेंस कौन सा भैया, स्पेलिंग, स्पेलिंग मिस्टेक्स। अगर स्पेलिंग मिस्टेक्स कौन सी, स्पेलिंग उन्होंने वर्ड्स दिए होंगे, आप लोगों को जस्ट फाइंड आउट करना होगा करेक्ट वर्ड या इनकरेक्ट वर्ड, ठीक है। ऐसे आप लोगों को फाइंड आउट करने होंगे। तो वोकैबुलरी का पोर्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे SSC GD English में। तो बच्चे आप लोगों को क्या करना है, वोकैबुलरी के लिए मैं बता देती हूँ, ज़्यादातर इनके बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल वाली वोकैब आपसे नहीं पूछेंगे जीडी में, क्योंकि अगर देखा जाए जीडी एमटीएस इसका थोड़ा सा लेवल थोड़ा है ना कम रहेगा, ज़्यादा नहीं रहेगा लेवल English का। तो इसलिए आप लोगों ने जितनी भी वोकैबुलरी है उसको आज से ही थोड़े थोड़े वर्ड्स जो है पढ़ना शुरू कीजिए। SSC GD में जैसी वोकैबुलरी आती है एक बार आप लोग सर्च कीजिए, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की मेरे पास वीडियोस काफ़ी हैं, आप लोग देख सकते हो बार बार। कल परसों ही मैंने क्लास ली थी, मैंने बहुत सारे ईडियम्स करवाए हैं उस क्लास में, आप लोग वो वीडियो देख लो। उसके बाद आप लोग एंटोनियम सिनोनियम देख सकते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक्स जो जितने भी आप लोगों को लगता है वो सिंपल सिंपल स्पेलिंग आएंगे, ज़्यादा तो आपको टफ भी नहीं आएंगे। जैसे कि आप लोगों का एक वर्ड होता है रिसीव्ड, ठीक है, और बहुत सारे बच्चे अभी भी कंफ्यूज हो जाते हैं लिखने में, ठीक है ना, ई के बाद आई आएगा कि आई के पहले ई आएगा, तो ऐसे हम लोग क्या होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं। तो करना क्या है आप लोगों ने, एकदम जो बेसिक वाली आपकी नॉलेज होती है ना English की, वो यहाँ पर टेस्ट होगी। ज़्यादा मैंने कहा टफ तो नहीं होगा, तो इसलिए जो टेंथ में पढ़ी होगी English एक बार जरूर देख लेना उसको, टेंसेस देख लेना। फिर मैंने कहा बच्चा कि आप लोगों ने सेंटेंस इंप्रूवमेंट करना है तो इससे पहले आप लोग क्या करो, कौन सा टॉपिक कर लो, एरर डिटेक्शन कर लो, ठीक है। एरर डिटेक्शन कर लोगे, कुछ कुछ कंसेप्ट आप लोगों के सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी यूजफुल हो जाएंगे। तो यही सारे टिप्स है जो आप लोगों को फॉलो करने हैं। अच्छा, एक और टिप है जो आप लोगों को बिल्कुल भी बिल्कुल आप लोग निग्लेक्ट नहीं कर सकते, नजरअंदाज नहीं कर सकते, वो क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी, ठीक है ना। तो आप लोगों ने एकदम उसके क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। हमारी देखिए Reasoning की क्लास हो जाए, अगर हमारी कोई Hindi की भी, जिन बच्चों ने Hindi को ऑप्ट किया है, Math की क्लास होगी, एसएसटी क्लास होगी, तो बेटा जियोग्राफी की है, जीके की है। आप देखिए बेटा जीके जीएस की ऐसी क्लासेस लगी हैं, Math की ऐसी क्लासेस लगी हैं और Reasoning की ऐसी क्लासेस लगी हैं जहां पर आप लोगों को प्रैक्टिस सेट जो है वो बहुत बहुत बढ़िया तरीके से करवाया गया है। तो प्रैक्टिस सेट में बहुत सारे पीवाईक्यू करवाए गए हैं, तो आप लोग वो क्लासेस देख सकते हैं। तो ऐसे ही अगर आप लोगों का कोई और डाउट है तो आप लोग मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कीजिएगा और ज़रूर आप लोगों का जो डाउट है वो क्लियर किया जाएगा। कैसा लगा सेशन जरूर बताइए। सेशन अच्छा लगा है तो एक बार सेशन को शेयर जरूर करना और लाइक जरूर करना। Thank you so much guys.